हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम aiims delhi के 2023 के 1st राउंड काउंसलिंग के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ऑल कैटेगरी का कट ऑफ और rank, मार्क्स सब कुछ कवर किया है। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लेना ताकि आपको अगले वीडियो का सूचना जल्दी मिल सके। aiims delhi में सीट की अगर बात करें तो 125 mbbs सीट है। इसमें से ओपन कैटेगरी के लिए 49 seats है और ओपन PWD कैटेगरी के लिए 2, OBC कैटेगरी के लिए 32, OBC PWD कैटेगरी के लिए 2, SC कैटेगरी के लिए 18, SC PWD कैटेगरी के लिए 1, ST कैटेगरी के लिए 8, EWS के कैटेगरी के लिए 12, ST PWD कैटेगरी के लिए 1। इस प्रकार के कैटेगरी वाइज 125 MBBS सीट है। इसके अलावा 7 NRI सीटें हैं। aiims delhi में इस साल यानी 2023 में पिछले साल की तुलना में हर कैटेगरी का मार्क्स और rank हाई हुआ है। फिर भी कहें तो एम्स का डिमांड अब बढ़ने लगी है, क्योंकि एम्स तो एम्स ही होता है और दिल्ली एम्स का तो बात ही कुछ अलग है। यहाँ की कट ऑफ देखें तो इस साल यानी 2023 में पहली राउंड में जनरल कैटेगरी के लिए ओपनिंग rank 4 और क्लोजिंग rank 56 था और 710 मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर mbbs में एडमिशन मिला है। ठीक उसी तरह पहली राउंड का ओपनिंग rank OBC कैटेगरी के लिए 1 और क्लोजिंग rank 255 था। SC कैटेगरी के लिए पहली राउंड का ओपनिंग rank 3 और क्लोजिंग rank 989 था। EWS के कैटेगरी के लिए पहली राउंड का ओपनिंग rank 25 और क्लोजिंग rank 223 था। ST कैटेगरी के लिए पहली राउंड का ओपनिंग rank 119 और क्लोजिंग rank 1138 था। जनरल PWD कैटेगरी के लिए पहली राउंड का क्लोजिंग rank 1018 था। फ्रेंड्स, कुछ और भी कैटेगरी हैं जो सब वीडियो में कहना संभव नहीं है। सब कैटेगरी की अगर बात करेंगे तो वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर मन में कोई संदेह है तो जरूर कमेंट करें। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को भी दबा लेना ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो का सूचना आपको मिल सके। धन्यवाद।